नमस्कार दोस्तों, साथियों, मित्रों एवं प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत इस video में। आप सभी को बताना चाहता हूँ, All India Institute of Medical Science का हॉस्पिटल है uttarakhand के ऋषिकेश जगह पर, यानी कि aiims rishikesh की तरफ से जॉब आप सभी के लिए आ चुकी है, जो कि फैकल्टी पोस्ट पर आई है। आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर 86 लोगों का recruitment कर रहा है aiims rishikesh अपने फैकल्टी पोस्ट पर, जो कि अलग-अलग विभाग में अलग-अलग पोस्टों पर अलग-अलग कैटेगरी से लोगों को ले रहा है पूरे देश भर से, यानी पूरे india कंट्री में। अगर आप इस video को जहाँ से भी देख रहे होंगे, आप सभी लोग इस पे Apply कर सकेंगे अगर आप india के नागरिक हैं, भारत के नागरिक हैं। मैं आपको बता दूँ, aiims hospital जो है भारत के सर्वोच्च हॉस्पिटल्स में आने वाले हॉस्पिटल्स में से एक है, यानी कि जो टॉप हॉस्पिटल्स हैं india कंट्री के, उनमें से एक, उनमें से रैंकिंग करने वाले हॉस्पिटल्स में आने वाला हॉस्पिटल है। और ये एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल है और ये काफ़ी सारे जो है फैसिलिटी प्रोवाइड करता है आपके पेशेंट्स को, आपके हॉस्पिटल के जो स्टाफ होते हैं उनको भी, यानी कि एम्प्लॉय, एम्प्लॉय को भी और पेशेंट्स को भी, और जो भी वहाँ पर अपने किसी भी काम से जाते हैं अपॉइंटमेंट लेकर या फिर किसी भी काम से, उनको वहाँ पर फ़ायदे दिए जाते हैं। क्योंकि एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल है तो ये तो क्लियर है कि वहाँ के निवासियों को फ़ायदे देना उनकी प्राथमिकता होती है। तो मैं आपको बता दूं कि aiims rishikesh के अंदर ये जॉब रहने वाली है। 86 वैकेंसियों पर निकाली गई जॉब, all india बेस पर निकाली गई जॉब है, यानी पूरे देश भर से लोग इस पे Apply कर सकेंगे। ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि आप सभी इस पे Apply कर सकते हैं। सपोज़ मानिए आप uttarakhand में रहते हो, गोवा में रहते हैं, गुजरात में रहते हैं, मेघालय, मणिपुर, पुडुचेरी, असम, kerala, कर्नाटका, दिल्ली, हरियाणा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर किसी भी जगह पे india में रहते हैं, तो आपको बता दूं आप इस पे Apply कर सकते हैं, क्योंकि ये जॉब आप सभी के लिए होने वाली है। कुछ कंडीशंस होंगे, जैसे कि आपकी qualification रहेगी, Age रहेगी और Selection Procedure में क्या-क्या होगा, सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। आपको बता दूंगा कि क्या Selection Procedure रहेगा, फॉर्म का Fees क्या रहेगा और फॉर्म्स के डेट क्या है। फॉर्म में काफ़ी कम समय रह गया है अभी, अगर बात करें तो सिर्फ 10 डेज़ का समय है आपके पास इस फॉर्म पे Apply करने के लिए। जो भी एप्लीकेबल होते हैं 10 डेज़ के अंदर Apply कर सकते हैं इस जॉब पर, और काफ़ी सही जॉब रहेगी, गवर्नमेंट जॉब होगी और जॉब के अलावा भी सारे फ़ायदे जो एम्प्लॉय को मिलने वाले होते हैं वो यहाँ से मिलेंगे।
तो सबसे पहले हम बता दें आपको aiims rishikesh का ऑफिशियल website है ये, और आप अगर देखें इस website पर ही आपको यहाँ पर recruitment सेक्शन के अंदर मिल जाएगा notification, और मैंने video के नीचे भी सारे लिंक डाल दिए हैं इस जॉब के, आप वहाँ से जाकर भी इसको देख सकते हैं। काफ़ी एक सुनहरा मौका और काफ़ी एक बढ़िया चांस रहेगा आप सभी के लिए, आप इसको जहाँ से भी देख रहे हो। अगर मानिए आप दूसरे देशों से देख रहे हैं इस video को, if you are watching this video from the another countries exception India, then you can you can you have to be send this video on that peoples who are the citizens of India, because this job is only for the citizen of India, not the outside one. मतलब कि ये बाहर वालों के लिए तो नहीं है, सिर्फ india के लिए लोगों के लिए ही ये जॉब होगी। अगर आपके पास आ भी गई है, आप आपके आप video को देख भी रहे हैं तो आप उन लोगों तक पहुंचाइए जिसको इसकी काफ़ी ज़रूरत है। और इसमें फॉर्म का जो डेट है उसके हिसाब से अगर काफ़ी जल्दी आपके तक आप तक जानकारी पहुंचेगी तो आप सभी लोग इस पर Apply कर पाएंगे और आप अपना एक रोज़गार, एक naukri या एक जॉब, एक काम जो है यहाँ पर आप ले पाएंगे। चलिए हम चलते हैं notification पे। ये दो, दो, दोस्तों ये सिर्फ टेन पेज का notification है, इसके अंदर सारी चीज़ें कवर हैं। aiims rishikesh का ऋषिकेश का है notification, ये आपका आया था ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर में आ गया था ये notification. अगर हम आज Discuss कर रहे हैं यानी कि टेन डेज़ बाद Discuss कर रहे हैं, फॉर्म के डेट्स में ट्वेंटी डेज़ का समय दिया गया है, उसमें से अभी टेन डेज़ ही रह गए हैं। आपको बता दूं ग्रुप ए का पोस्ट रहेगा और ये फैकल्टी पोस्ट है दोस्तों। फैकल्टी पोस्ट तो और भी अच्छे होते हैं अगर नॉन फैकल्टी के कंपैरिजन में बात करें। An autonomous institute of national importance is one of new AIIMS and apex healthcare being established by Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. Government of India के बहुत सारे मिनिस्ट्री में से एक Health and Family Welfare Ministry नाम का मिनिस्ट्री है, उसके अंदर आता है ये aiims Hospital। जितने भी aiims Hospital है सारे आते हैं india वाले, जितने भी आपके होंगे india में aiims वो सारे ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंदर आते हैं, यानी Government of India के अंदर आता है। और ये आपका प्रधानमंत्री स्वास्थ्य स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत विद एम टू करेक्टिंग, इनका एम यह है कि regional imbalance in equality tertiary level health care in country and attaining self sufficiency in graduate and post graduate medical education and training. इनका काम यह है कि ये चाहे जो लोग उनको प्रोत्साहन दे, जो लोग ग्रेजुएट हो चुके हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हो चुके हैं, और उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करें, मेडिकल एजुकेशन प्रोवाइड करें, साथ में उनको जॉब प्रोवाइड करें मेडिकल फील्ड में। ये इनका काम है इस योजना के तहत, ये इन्होंने बताया हुआ है। ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट करे गए हैं फैकल्टी पोस्ट पे डायरेक्ट। देखिए यहाँ पे तीन तरह के पोस्ट होंगे, आपको बता दूं यहाँ पर डायरेक्ट पोस्ट भी है, डायरेक्ट recruitment मतलब एग्जाम दीजिए और जॉब लीजिए, तीनों में वही रहेगा। लेकिन कुछ ऐसे भी है डायरेक्ट recruitment मतलब आपका रेगुलर पोस्ट रहेगा जो कि परमानेंट होगा। डेप्यूटेशन में आपका ये हो जाता है, कॉन्ट्रेक्चुअल मतलब हो जाता है एक, एक स्पेसिफिक पीरियड के लिए। डेप्यूटेशन का मतलब भी सेम होता है, स्पेसिफिक पीरियड के लिए ही होता है, लेकिन डेप्यूटेशन का मतलब होता है कि आपको एक कोई काम दिया गया, एक असाइनमेंट दिया गया एक काम करने को इस हॉस्पिटल में, किसी फील्ड में आपको वो काम करना है, उसके बाद आपका ये जॉब नहीं होगा, सिर्फ तब तक रहेगा। और इसमें हो सकता है कि ये एक डिपार्टमेंट वाले को दूसरे डिपार्टमेंट में भेज के ये काम करवा दें, ऐसा भी कर सकते हैं। सपोज मानिए anatomy वाले को बोल दिया, anatomy वाले को बोल दिया कि आप जो है कार्डियोलॉजी में जाके इस पोस्ट पर काम करिए, इस असाइनमेंट पे, ये वाले प्रोजेक्ट पे, तो आपको वो काम करना होगा। तो ये डेपुटेशन वाले पोस्ट में आएगा। कॉन्ट्रैक्चुअल वाले जो रहेंगे वो भी, कॉन्ट्रैक्चुअल वाले भी एक, एक लिमिटेड टाइम के लिए होते हैं। दोनों में अगर फ़र्क जानना है तो फ़र्क इतना ही है कि कॉन्ट्रैक्चुअल वाले को जो काम दिया गया वह वही काम करेगा और उस उतने ही समय करेगा जितने काम उसको करने को कहा जा रहा है, और उसके बाद उसकी जॉब वहाँ से हो जाएगी क्लोज, वहाँ से उतना ही काम होगा उसका। लेकिन बात करें यहाँ पर डेप्यूटेशन की, तो डेप्यूटेशन में ये हो जाता है कि आपको एक डिपार्टमेंट के विभाग वाले कैंडिडेट को या कर्मचारी को दूसरे विभाग में भी भेजा जा सकता है aiims rishikesh के द्वारा कुछ काम करने के लिए, जो उन्हीं का काम होगा। डायरेक्ट recruitment यानी रेगुलर पोस्ट, तीनों में डिफरेंस यही रहेगा। aiims rishikesh uttarakhand राज्य में है, आपको बता दूं भारत के uttarakhand राज्य के अंदर aiims rishikesh स्थित है, यानी कि वहाँ पर है ये। अगर बात करें 2023 में recruitment हो रही है और एडवर्टाइजमेंट नंबर तो आप देखेंगे यहाँ पर इनका अलग अलग एडवर्टाइजमेंट नंबर है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। बाकी आप इसको भी समझ सकते हैं। देखिए इसमें एक तो जनरली ये वाला notification सारे पोस्ट को कवर कर रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पर anatomy डिपार्टमेंट में आपका एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर चाहिए aiims rishikesh को, जो कि ओबीसी कैंडिडेट चाहिए, दो लोग चाहिए सिर्फ। आप जितने, आप जैसे मान लीजिए फॉर्म, फॉर्म में कुछ नहीं होता है, फॉर्म जितने लोग भरना चाहे भर सकेंगे, लेकिन जॉब यहाँ पर दो को मिलेगी anatomy में। बायोकेमिस्ट्री में प्रोफेसर की पोस्ट है और इसकी एक ही वैकेंसी है, वो भी अदर बैकवर्ड कास्ट वालों की है। Burn, burns and plastic surgery जो होती है वो अनुसूचित जाति ओ और आपका यानी कि शेड्यूल कास्ट ओबीसी वालों की एक एक वैकेंसी रहेगी, अलग अलग पोस्टों पर रहेगी। प्रोफेसर की जो अगर इस, इस प्लास्टिक सर्जरी, सर्जरी विभाग में प्रोफेसर को एक वैकेंसी दी जाने वाली है। प्रोफेसर की डायरेक्ट रहेगी, एससी वाली कैटेगरी वाले को प्रोफेसर मिल जाएगी पोस्ट। एसोसिएट प्रोफेसर की ओबीसी वाले को मिलेगी। कार्डियोलॉजी में ओबीसी वाले की एक वैकेंसी जो कि एडिशनल प्रोफेसर की रहेगी। कार्डियो थोरेकिक सर्जरी जो रहती है आपकी, उसके लिए भी आपकी दो वैकेंसी हैं। डेंटिस्ट्री, डेंटिस्ट्री में ओबीसी की एक वैकेंसी है। डर्मेटोलॉजी, डर्मेटोलॉजी में दो वैकेंसियां हैं। एंडोक्राइनोलॉजी और मेटाबॉलिज्म में आपकी यहाँ पर तीन वैकेंसियां रहेंगी। और गैस्ट्रो एन एंटीरियोलॉजी, गैस्ट्रो एंट्रोलॉजी में आपकी एक वैकेंसी रहेगी जो कि प्रोफेसर की है। जनरल मेडिसिन में यानी कि जीएम में प्रोफेसर की वैकेंसी ओबीसी की है, दो है। अगर बात करें अब हम यहाँ देख रहे हैं भाई, यहाँ पे आपने सब बता दिया, ओबीसी में है, एससी एसटी में है, और यूआर वालों की कहाँ है, जनरल वालों की कहाँ है, ईडब्ल्यूएस वालों की कहाँ है, वो हमें देखने को नहीं मिल रही। जैसे तो हम इसमें आगे बात करेंगे। जैसे आप देखिए थोड़ा और नीचे आते हैं हम, तो यहाँ पे आपको दिखेगा नेफ्रोलॉजी। नेफ्रोलॉजी में यूआर कैटेगरी के एक कैंडिडेट को मिल जाएगी प्रोफेसर की जॉब। एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जो रिजर्वेशन कैटेगरी नहीं होती हैं उसमें रिजर्व कैटेगरी वाले लोग भी एक यूआर के तौर पे Apply करके उस पोस्ट को ले सकते हैं, क्योंकि उनके पास ये चांस होते हैं। लेकिन यूआर वाले रिजर्व कैटेगरी वाली वैकेंसियाँ नहीं ले सकते क्योंकि वो पहले ही रिजर्व है। आप नाम से ही समझ सकते हैं कि जो कि जो चीज़ रिजर्व है तो उसमें अनरिजर्व वाला कैसे उस जॉब को ले सकता है। neurology में ओबीसी वालों की एक वैकेंसी प्रोफेसर की, एडिशनल प्रोफेसर में neurology सर्जरी में दो वैकेंसी आपकी यहाँ पर दी गई हैं। एक आपका अनुसूचित जाति से लिया जाएगा और एक आपका यूआर से, यानी कि वो कैंडिडेट जो कि किसी रिजर्वेशन को एक्वायर नहीं कर रहा है, किसी रिजर्वेशन में नहीं आ रहा है, फाइनेंशियली स्टेबल है, वो लोग इसमें आ जाएंगे जो लोग यूआर में आएंगे। और दूसरा न्यूक्लियर मेडिसिन की एससी में एक वैकेंसी है और ऑफ्थैल्मोलॉजी, ऑफ्थैल्मोलॉजी में ओबीसी में एक वैकेंसी दी है। और इस तरीके से सारी वैकेंसी आपकी लिखी गई हैं अलग अलग कैटेगरी वाइज और अलग अलग पोस्ट की कैटेगरी वाइज किस पोस्ट पर किस काम पर क्या वैकेंसियाँ होंगी, आप यहाँ से सारी चेक करेंगे। ये सारी डायरेक्ट वाली है। आप देखिए मैं इसमें ऊपर आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, बैकलॉग वैकेंसियाँ है ये सारी। बैकलॉग वैकेंसी मतलब कि ये वैकेंसियाँ वो हैं जो पिछली बार recruitment करते समय खाली रह गई थी, जिनका एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ दिया गया है और इनको अब भरा जाएगा क्योंकि ये चीज़ें खाली रह गई थी। कारण हो सकते हैं काफ़ी इसके खाली रह जाने के। फ्रेश वैकेंसी मतलब जो अभी आई है वैकेंसी फ्रेश में, वो ग्यारह वैकेंसी आई हैं, जिसमें आपका एनेस्थीसियोलॉजी में, anatomy में और ये सारे विभाग में आई हैं टोटल, आप यहाँ से देख लेंगे। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में वैकेंसियाँ कितनी है भाई, दो वैकेंसियाँ हैं और एक ही डिपार्टमेंट में है, यहाँ पे ईएनटी में है। और इसके बाद कॉलेज ऑफ nursing के लिए एक वैकेंसी रहेगी, Lecturer चाहिए इनको nursing में, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर का पोस्ट होगा। ये वैकेंसियाँ चेंज हो सकती हैं, अगर aiims के डायरेक्टर चाहते हैं इस वैकेंसी को चेंज करना तो वो कर सकते हैं। एप्लीकेशन प्रोसेस की बात कर लें यहाँ पर, तो आपके पास तेरह नवंबर के रात के बारह बजे तक का समय रहेगा फॉर्म पे Apply करने का। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो बिना किसी रिजर्वेशन वाले को तीन हज़ार रुपये पे करने हैं पर पोस्ट पे। आपको एक पोस्ट पे इतना पै, पै, पैसे पे करने होंगे, जो भी आपका यहाँ पर अमाउंट दिया गया है। दूसरा, अगर आप फीमेल रहेंगे यूआर कैटेगरी में तो आपको हज़ार रुपये पे करने होंगे। अगर आप अनुसूचित जाति और जनजाति में आ रहे हैं तो पाँच सौ रुपये एक्स एक्सेम्प्ट, मतलब कि आपको डिसेबिलिटी वालों को Fees पे नहीं करनी होगी यहाँ पर जैसा लिखा गया है।
आपको ये जो है आधार कार्ड, रेसिडेंट प्रूफ और ये सारी चीज़ें लगानी होंगी इसके अंदर डॉक्यूमेंट के तौर पर जो आपसे ली जाने वाली है। ये सब आपकी डॉक्यूमेंट के तौर पर ली जाएंगी। एनओसी कौन लोग देंगे? एनओसी देंगे वो लोग जो कि आपके कहीं स्टेट गवर्नमेंट में या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट में कहीं ना कहीं किसी ना किसी विभाग में काम कर रहे हैं अभी, तो वो लोग ये एनओसी फिल करके जमा कर देंगे, जिससे कि उनको भी जॉब में Apply करने का मौका मिल पाए। एनओसी के लिए आपको बता दूं, आप जहां काम कर रहे होते हैं उनके ही परमिशन से उस फॉर्म पे वेरीफाई कराते हैं उस चीज़ को और फिर वो फॉर्म में लगा देते हैं। इसके अलावा आपको फ़ोटो साइन जैसी चीज़ें अपलोड करनी होंगी, कैटेगरी सर्टिफिकेट जैसी चीज़ें अपलोड करनी है। ईडब्ल्यूएस की बात करें दोस्तों, ईडब्ल्यूएस के रिजर्वेशन किस तरीके से मिलेंगे, क्या उनके रूल हैं, यहाँ पे आपके लिखे गए हैं। शॉर्ट लिस्टिंग कैसे होगी, साइट ऑफ इंटरव्यू की बात करें, इंटरव्यू जो होगा आपका AIIMS Rishikesh में इंटरव्यू रहेगा इस पोस्ट, इस जॉब पर। कोई भी आने जाने का खर्चा आपको मिलने वाला नहीं है, आप खुद के बिहाफ पर जाइए और इंटरव्यू दे दीजिए india में कहीं से भी। एक्सपीरियंस की बात करें फॉर फैकल्टी पोस्ट की, जो भी मांगा जाएगा, अगर देखिए तो आपको तेरह नवंबर के डेट के हिसाब से एक्सपीरियंस दिखाना होगा। जो भी आपका एक्सपीरियंस है उस फील्ड में आपको उसी डेट के हिसाब तब तक आपका एक्सपीरियंस कंप्लीट होना चाहिए, आपके पास डॉक्यूमेंट होने चाहिए। सबसे पहले मैं बात कर लूँ यहाँ पर, यहाँ पर है एक प्रोफेसर के बारे में कि मैं for medical candidates fourteen year teaching and research experience होना चाहिए इन रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट के अंदर in subject speciality speciality after obtaining MD यानी कि master doctor of master master of doctor और इसके अलावा मास्टर ऑफ सर्जरी और मास्टर ऑफ, ये मास्टर ऑफ सर्जरी हो जाएगा, एमएस का मतलब है, और एमडी और ये mds, ये सारे आपके कोर्स हैं, आपके जो भी आपने डिग्रीज लिए होंगे उनके बारे में लिखा गया है, तो वो जो भी आपने करे हुए होंगे। इसके बाद इन क्वालिफिकेशंस के बाद आपका चौदह साल का कम से कम एक्सपीरियंस चाहिए टीचिंग का। अगर आप प्रोफेसर पोस्ट पे Apply कर रहे हैं तो आपको चौदह साल का एक्सपीरियंस चाहिए होगा कम से कम इस पे Apply करने का। अगर आपके पास बारह साल का एक्सपीरियंस है तो आपके लिए अलग कंडीशंस लिखे गए हैं, बाकी आप यहाँ से रीड करेंगे। एडिशनल प्रोफेसर में भी आप यहाँ से रीड कर लेंगे एक्सपीरियंस के बारे में सारा कुछ। पोस्टों के लिए एक्सपीरियंस जरूरी है दोस्तों, यहाँ पर सारे पोस्टों पर यहाँ से आप रीड कर लेना। एज की मैं आपको बताना चाहूँगा, एज जो है आपको डायरेक्ट recruitment वाले पोस्टों पर फैकल्टी पोस्ट जितने भी थे आपके यहाँ पर सारे ही फैकल्टी पोस्ट है दोस्तों। एज लिमिट यहाँ पर पचास से कम रहेगी असिस्टेंट प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर पे Apply करने के लिए। आ, और एडिशनल प्रोफेसर और प्रोफेसर के पोस्ट पे अगर आप Apply कर रहे हैं तो आपकी 58 एज रहेगी, ये मैक्सिमम है। एक्सीडिंग मतलब कि इससे ज़्यादा ना हो, यानी कि इससे कम कम होनी चाहिए आपकी डायरेक्ट पोस्टों पर। अगर आप nurse मेडिकल वाले में Apply करें, nursing फील्ड में Apply करेंगे तो 50 और वही सेम रहेगा आपका मैक्सिमम एज 50 रहेगा यहाँ पर Apply करने का। डेप्यूटेशन बेसिस वाले पोस्टों की बात कर लें यहाँ पर, तो इनके लिए कोई रूल नहीं है, इनको बोला गया है जो गवर्नमेंट के रूल है आप उसको रीड करिए, वही आपकी एज रहेगी। कॉन्ट्रैक्चुअल पोस्ट में बोल दिया गया है कि आपकी 70 से कम वाले Apply कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 60, 65, 69 एज तक के लोग इसमें Apply कर सकेंगे इन पोस्टों पर। Relaxation की बात करूँ, अब ये जो एज मैंने आपको बताई इसके अंदर एक्स्ट्रा आप जोड़ लीजिए अगर आप इन कैटेगरी से आ रहे हैं तो। अनुसूचित जाति जनजाति वाले इसको 70 की जगह 75 समझ लीजिए अपने पोस्ट के लिए, जो आपका पोस्ट पे 70 दिया है। ओबीसी वाले इसमें 73 समझिए, जो भी आपके मैक्सिमम लिमिट दी गई है उसको उसमें आप इतने ऐड कर लीजिए अगर आप इसमें से किसी भी कैटेगरी में रिजर्व, रिजर्व, रिजर्व्ड हैं। अगर आप इनमें से किसी भी चीज़ का आज के समय लाभ ले रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी सुनहरा चांस रहेगा इसमें फ़ायदा उठाने का। पे एंड अलाउंस की बात करें यहाँ पर तो प्रोफेसर को एक लाख अड़सठ हज़ार, एक लाख अड़सठ हज़ार नौ सौ रुपये से लेके दो लाख बीस हज़ार चार सौ रुपये हर महीने मिलेंगे प्रोफेसर। आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पर nursing में भी और मेडि-, मेडिसिन में भी आपकी अलग-अलग जो भी पोस्टें डिस्कस करी दोस्तों, उसमें आपने देखा होगा मैंने एडिशनल प्रोफेसर बताया था, एसोसिएट प्रोफेसर था, प्रोफेसर था, Lecturer भी था। तो इनकी सैलरियाँ जो हैं दोस्तों ये वो यहाँ पर दी गई हैं, चाहे वो किसी भी फील्ड से आ रही हो, मतलब किसी भी फील्ड मतलब ये हो गया चाहे वो nursing से हो या मेडिकल से हो या फिर डेप्यूटेशन हो या डायरेक्ट हो, उससे लेना देना कुछ भी नहीं है। डायरेक्ट आपको प्रोफेसर के पोस्ट पर इतना Salary मिलेगा। एडिशनल प्रोफेसर को मिलेगा एक लाख अड़तालीस हज़ार दो सौ रुपये से लेके दो लाख ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये हर महीने दिया जाने वाला है। यहाँ पर ये Salary रहेगा आपको। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मिनिमम मान के चलना, जो मिनिमम रेंज दिया गया है वही आपका Salary है। मैक्सिमम तो बढ़ेगा, काम के बेस पर आपका बढ़ेगा। सबसे कम Salary यहाँ पर Lecturer nursing के अंदर रहेगी जो कि sixty seven thousand seven hundred है। तो आप कह सकते हैं कि आपको यहाँ पर sixty eight thousand per month मिल जाएंगे कम से कम। टर्म्स एंड कंडीशंस है, जैसे कि कुछ लोग, जो है कुछ लोगों के लिए जो टर्म्स एंड कंडीशंस दिए गए हैं वो यहाँ पर लिखे गए हैं। H R A house rent allowance भी मिल रहा होगा यहाँ पर, और इसके अलावा जो भी फ़ायदे दिए जा रहे हैं एम्प्लॉय को AIIMS Rishikesh में वो मिलेंगे, सारे के सारे फ़ायदे मिल रहे होंगे आपको।
तो सारी चीज़ें हो गई दोस्तों। मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। यहाँ पर हमारे लिए यहाँ पे एक पॉइंट शॉर्ट लिस्टिंग की बात है। Based on biodata, selection committee may shortlist candidates for interview. Candidate call for interview will have to produce all relevant. यहाँ पर आपका क्या होगा, कोई एग्जाम नहीं होगा। शॉर्ट लिस्टिंग मतलब कि कैसे सिलेक्ट करेंगे, तो आपका जो भी बायोडेटा है, रेज्यूमे है, या फिर आपकी जो भी आपकी qualifications है, एक्सपीरियंस है, उनके बेस पर यहाँ पर आपको शॉर्ट लिस्ट करेगी सिलेक्शन कमेटी, और ये आपका फिर उसके बाद इंटरव्यू लेगी और इंटरव्यू के बाद आपको ये जॉब दे देगी। एग्जाम कुछ भी नहीं होगा, आपको सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर लेके जाने हैं और इस जॉब को आपको ले लेना है, सिंपल। अब आप खुद ही देख लीजिए, यहाँ पर कहीं पर भी इन्होंने एग्ज़ाम का मेंशन नहीं करा है, यानी एग्ज़ाम नहीं होगा यहाँ पर। तो काफ़ी सही बात है दोस्तों, एग्ज़ाम नहीं हो रहा है यहाँ पर, डायरेक्ट आपको ये पोस्टें मिल जाएंगी। आपको करना क्या है, फॉर्म पे Apply कर देना है। अब ये डाउट है कि एक से ज़्यादा पोस्ट पे Apply कर सकते हैं, तो एक से ज़्यादा पोस्ट पर Apply कर सकते हैं, लेकिन अलग से अलग-अलग पोस्टों पर सेपरेटली फॉर्म भरिए, सेपरेटली उसका Fees पे कर दीजिए, कर दीजिए, यानी कि अलग से फॉर्म भरिए, अलग से Fees पेमेंट करिए, अलग से सबमिट करके अलग से ही उसको प्रिंट लेके अलग-अलग रखिए। ये आपके पास रहेगा पूरा प्रोसेस Apply करने का। मतलब अगर कोई कैंडिडेट anatomy में दोनों पोस्ट पे Apply करना चाह रहा है तो वो Apply कर सकता है। बायोकेमिस्ट्री में अगर कोई कैंडिडेट चाह रहा है कि मैं anatomy में भी Apply करूँ, कार्डियोलॉजी में और डर्मेटोलॉजी में Apply कर दूँ, तो वो Apply कर सकता है। और इन तीनों में ही आप अलग-अलग पोस्टों पर भी Apply कर सकते हैं, लेकिन वही सेम Fees है आपकी थ्री थाउजेंड you are से, महिलाओं के लिए वह एक हज़ार you are से, बाकी डिसेबिलिटी को पैसे नहीं देने हैं। तो डिसेबिलिटी वालों से तो मैं कहूँगा भाई जितना हो सके चांस, अगर आपके पास qualification है, eligibility है, तो आप जितने हो सके उतने फॉर्म यहाँ से भर दीजिए, चांस आपके ही बढ़ेंगे जॉब मिलने के। और इसमें पूरे देश से फॉर्म भर सकते हैं लोग जो भी इसके लिए एलिजिबल होते हैं। मान लीजिए आप अगर इसमें झारखंड में रहते हैं और वहाँ से आपने पढ़ाई सारी करी है तो आप वहाँ से ही फॉर्म भर सकते हैं दोस्तों। उड़ीसा से भी भर सकते हैं, गोवा से भी भर सकते हैं, गुजरात से या किसी भी जगह से भर सकते हैं india में। चलिए हम चलते हैं फॉर्म की तरफ। ये आपका आ गया फॉर्म। आप अगर देखें तो मैं थोड़ा इसमें बैक जाता हूँ। देखिए यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। ये लिंक मैंने दे दिया है। न्यू रजिस्ट्रेशन पर रजिस्टर नाउ पे क्लिक करके anatomy या जिस पे भी Apply कर रहे हो आप क्लिक करके आप आ जाएंगे वहाँ पर। जैसे कि मैं यहाँ पर हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में देखता हूँ या फिर जनरल सर्जरी में, देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे पहले कैटेगरी सिलेक्ट करना है, कौन से कौन से विभाग में आप Apply करना चाह रहे हैं वो आपको पहले चूज़ करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप आगे बढ़ पाएंगे इसमें Apply करने की तरफ। देखिए इस तरीके से आपको डिपार्टमेंट सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैंने Lecturer in nursing select किया है कि मेरे को भाई Lecturer की पोस्ट चाहिए nursing के अंदर, मैं उसके लिए Apply उस डिपार्टमेंट में Apply करना चाह रहा हूँ। यानी कि Lecturer क्या हो जाता है, एक प्रोफेसर हो जाता है। तो Lecturer जो है असिस्टेंट Lecturer nursing Lecturer में मेरे को assistant professor की पोस्ट पे Apply करना है। तो मैं यहाँ आ गया, उसके बाद मैंने Apply नाउ पे क्लिक कर दिया। और आप अगर देखें तो यहाँ पर क्या, यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं कैटेगरी वाइज, जो भी आपकी कैटेगरी रहेगी उसको आप सिलेक्ट करके Apply कर सकते हैं। मैं जैसे कि मैं आता हूँ अनुसूचित अनुसूचित जनजाति में आता हूँ तो मैं एसटी सिलेक्ट करूँगा, फिर मैं अपना नाम डाल दूँगा, जो भी मेरा नाम होगा वो डाला, फिर मिडल नेम जो भी है पीछे जो नाम के आगे आता है उसके बाद में आता है वो लगा दूंगा यहाँ पे। लास्ट नेम, लास्ट नेम जो भी रहेगा वो यहाँ पे डाल दूंगा मैं। फिर उसके बाद ईमेल आईडी डालना होगा, ईमेल आईडी आप डालिएगा बिल्कुल करेक्ट, जो भी आप अपना ईमेल आईडी यूज़ कर रहे होंगे वो आपको इस तरीके से डाल देना है। फिर अपना मोबाइल नंबर जो भी आपका होगा, फिर यूज़र नेम, आप अपना एक यूज़र नेम बना लीजिए, यहाँ से एक पासवर्ड अपना बना दीजिए नया, खुद से बनाएंगे आप यहाँ से कोई एक पासवर्ड। पासवर्ड के लिए आपको शुरू में एक जो है बड़ा कैपिटल यानी कि लार्ज कैपिटल वर्ड यूज़ करना है, ए टू जेड में से कोई सा भी। उसके बाद आपको नंबर्स यूज़ करने हैं अपने पासवर्ड में, और एक कोई स्पेशल करेक्टर यानी कि एट द रेट हो सकता है, डॉलर हो सकता है, हैशटैग हो सकता है, स्टार हो सकता है, ये सारे आपके स्पेशल करेक्टर में आते हैं। इनमें से कुछ भी यूज़ करिए अपने पासवर्ड को बनाते में। तो इस तरीके से, और कम से कम पाँच लेटर यूज़ करिए अल्फ़ाबेट के, और दो तीन नंबर्स यूज़ कर लीजिए और पासवर्ड वहाँ से आपका बन जाएगा। यूज़र नेम आप अपना रख दीजिए कोई अलग सा। आप ये बताइए कि आपको जो है यहाँ पर जॉब टाइप कौन सा है, तो आप यहाँ से इसमें जैसा आप ये ये सब देख रहे हैं ना, सबसे पहले आप notification में जाएंगे, आप यहाँ से देखेंगे Lecturer in nursing, मैं आपको थोड़ा नीचे ला, लाता हूँ। यहाँ पर देखिए Lecturer जो nursing में है ये आपका <coughs> इसके अंदर आप कौन से पे Apply कर रहे हैं, डायरेक्ट पे Apply कर रहे हैं, डायरेक्ट पोस्ट पे या डेप्यूटेशन बेस पे, जो भी आपका रहेगा, या कॉन्ट्रैक्ट पे। तो आप पहले notification में देखेंगे वो पोस्ट कौन से बेस पर दिया गया है, उसके बेस पर आपको सिलेक्ट करना है। जैसे मैंने कॉन्ट्रैक्चुअल कर दिया या जो भी था, मैंने डायरेक्ट करके फिर इसको सबमिट कर दिया।
ये होगा रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस। इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन तो हो जाएगा, फिर उसके बाद आपका फॉर्म भराया जाएगा जिसके अंदर आप अपना photo, sign, category certificate, documents, marksheet, experience certificate जैसी चीज़ें। ये सर्टिफिकेट से आप देख सकते हैं, ये कैटेगरी सर्टिफिकेट, ये आपका टेंथ सर्टिफिकेट, ये डिग्री है आपकी, और इस तरीके से आपका ये ये एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो गया। इस तरीके से आपको ये सारे के सारे यहाँ पर अपलोड करने हैं फॉर्म में। ये सारे अपलोड हो जाने के बाद जैसे ही आप ये सब अपलोड कर देंगे उसके बाद आपको एंड में फ़ीस पे करना होगा इस फॉर्म का, और उसके बाद उसको सबमिट करके प्रिंट करना है फॉर्म को। इतना प्रोसेस होगा और ये Apply हो जाएगा। इसके अलावा कोई भी अलग काम नहीं होगा। ऑल india बेस पे Apply कर सकेंगे सभी लोग। मैं यहाँ पर जो लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ वीडियो के नीचे, मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं यहाँ पर Lecturer in Nursing के अंदर मैं लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ आपको। बाकी लिंक जो रहेंगे आपको आपको वहाँ से ये जो एक कॉमन लिंक है वहाँ से आप चूज़ करके अपना Apply कर पाएंगे। एक कॉमन लिंक और एक आपका पोस्ट लिंक। पोस्ट लिंक में मैं आपको ये वाला लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ nursing वाला, और बाकी आपको कॉमन लिंक प्रोवाइड रहेगा जिसमें आप अपना पोस्ट को सिलेक्ट करके Apply कर सकेंगे। दूसरा, इन सब के अलावा notification और बाकी जानकारी आपको वीडियो के नीचे प्रोवाइड है, वहाँ से आप जाइए और इस चीज़ को देख लीजिए। रही बात, इस वीडियो को लोगों तक फैलाइए, दूर दूर तक पूरे india में फैला दीजिए, लोगों को बता दीजिए कि भाई AIIMS rishikesh में जॉब आ चुकी है, फैकल्टी पोस्ट है, काफ़ी बढ़िया जॉबें आई हैं, काफ़ी अच्छी Salary दी जा रही है, काफ़ी अच्छे फ़ायदे दिए जा रहे हैं, जिसको भी Apply करना है आप कर सकते हैं। ये आप लोगों तक पहुंचाइए। सिंपल होता है दोस्तों, वीडियो के नीचे ही आपको शेयर का ऑप्शन मिलता है, वहीं से आप जाके शेयर कर देते हैं, थोड़े से सेकंड में ही आप आपके पास से वीडियो दूसरे लोगों तक पहुंच जाता है। चलिए, आपको कोई डाउट रहा हो आप कमेंट करके बताइए। मिलेंगे आपसे नए टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।